मटर पनीर सुनते ही मुँह में पानी आ जाता है ना। ऐसे ही हर एक परिवार में किसी बच्चे बड़े सब में से किसी न किसी का तो ज़रूर फेवरेट होता है। और आज यही मटर पनीर की सब्ज़ी बिल्कुल अपने तरीके से मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो बनने में जितनी टेस्ट टेस्टी और यम्मी सी है, बनने में जितनी आसान है, खाने में उतनी ही टेस्टी और यम्मी सी है। आज यही आलू मटर पनीर की सब्ज़ी मैं आपके शेयर कर रही हूँ। रेसिपी अच्छी लगे तो like share एंड कमेंट कीजिएगा। चलिए देखते हैं। राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। Babita'S Kitchen में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। बबीता किचन में जो आज ये रेसिपी आई है, मेरी बिल्कुल घर की बनी हुई रेसिपी जैसे मैं बनाती हूँ। आज सिंपल तरीका आपका शेयर कर रही हूँ मटर पनीर का, जिसके लिए मैंने तीन टमाटर, एक आलू, एक प्याज, लहसुन की कुछ कलियाँ और एक इंच का अदरक सब ले लिया है। सबसे पहले मैं टमाटर धो लिया है, धो के इसे रफली सा एक चॉप करके ऐसे मिक्सी के जार में डाल दूँगी। यहाँ हमें मिक्सी में सारी चीज़ डाल के पीसेंगे। अभी जो अदरक लिया है, अदरक को भी छोटा छोटा काट के मैं इसमें मिक्सी में डाल दूँ, जार में डालूँगी। सारी चीज़ें एक ही साथ डाल के एक साथ पीसेंगे हम। दो हरी मिर्चें ये भी काट देंगे और ये जो मैंने छः से सात लहसुन लिया है वो भी डाल दूँगी और एक प्याज, इसको भी हम रफली चॉप करके इसके अंदर डाल देंगे। इन सब का हम एक दरदरा सा पेस्ट बनाएंगे। ये मेरा तरीका है बनाने का, आप इस तरीके से ज़रूर बना के देखिए। देखिए सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी। और लीजिए मसाला मैंने पीस लिया है, बस इस तरह आपसे दिख रहा है आपको दरदरा सा, ऐसे ही इसमें सब कुछ दिख रहा है कि टमाटर प्याज वगैरह ऐसे ही चाहिए। यहाँ मैं ढाई सौ ग्राम पनीर के हिसाब से बना रही हूँ, तो ढाई सौ ग्राम पनीर, एक कटोरी मटर, एक छोटा आलू वो भी छोटे छोटे क्यूब्स में, और एक एक कटोरी मटर और धनिया और बाकी मसाला जो पिसा हुआ है बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें। यही घर के रखे मसाले, यही सब्जियाँ, कुछ एक्स्ट्रा कुछ नहीं, वो पर इतनी अच्छी बनेगी और फोर्टी फटाफट बनती है। कोई गेस्ट आता है तो उसके लिए आप फटाफट से एक सब्जी तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले हम पनीर को ऐसे मोटा मोटा क्यूब में काट लेंगे। देख रहे हैं आप, मैं ज़्यादा पतला नहीं काट रही। अब मेरा पनीर एकदम कट चुका है। यहाँ मैंने कुकर में बनाऊंगी तो कुकर में ऑयल गर्म करने रख दिया था। ऑयल एकदम गर्म है, या मस्टर्ड ऑयल यूज़ करती हूँ मैं, तो उसी में बना रही हूँ। ऑयल गर्म होते ही अच्छी तरह गर्म करना फ्रेंड्स। कभी भी पनीर आप बनाते हैं, फ्राई करते हैं, तो आप ये ट्रिक, ये यूज़, ये ज़रूर याद रखिएगा कि जब भी आप पनीर फ्राई करते हैं तो गर्म एकदम ऑयल गर्म होना चाहिए और पनीर डालते ही हम इसको करछी से नहीं चलाना चाहिए, हमें इसको जो भी चीज़ उसको हिला के ऐसे चलाना चाहिए। कुकर में जैसे मैंने डाला है तो मैं कुकर को हिला के कर रही हूँ, इससे पनीर चिपकता नहीं है और टूटता नहीं है। ये देखिए कितनी जल्दी मेरा पनीर फ्राई हो चुका है। यहाँ मैं पनीर को सिर्फ हल्का गोल्डन ब्राउन करूँगी, ज़्यादा काला नहीं करना। और यहाँ मैं निकाल दिया इसे अलग से बर्तन में। ये देखिए बाकी बचा हुआ फिर दोबारा डाल रही हूँ। और सेकंड बात यह है कि पनीर को ज़्यादा एकदम से नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालिए अगर इसकी क्वांटिटी ज़्यादा है तो।
इकट्ठा पनीर आप एक साथ ना डालिएगा। पनीर मेरा फ्राई हो चुका है, निकाल लिया। अब मैं आलू डाल दिया है। आलू को भी मैं फ्राई करूँगी। देखिए मैं जब भी आलू डाला है, आलू को भी मैंने पहले तेल में डालते अच्छी तरह हिलाया है, फिर इसे डाला है। जब आलू हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन होगा तब इसमें हम तुरंत मटर डाल देंगे। मटर डालने के लिए बाद उसको हम अच्छी तरह चला लेंगे। अब ये भी हम निकाल लेंगे। यहाँ आलू, मटर और पनीर हमारा तीनों चीज़ फ्राई हो चुकी है। निकाल के अलग रख लेंगे। बस देखिए, इसे हमें फ्राई करने में मुश्किल से मुझे 10 से 12 मिनट लगे हैं, क्योंकि मैंने थोड़ा थोड़ा करके फ्राई किया है। अब बाकी ऑयल निकाल देंगे, सिर्फ थोड़ा ऑयल रखेंगे। उसके अंदर मैंने ये मसाला जो मैंने पीसा था वो डाल दूँगी और इसको इसके साथ मसाला को इस ऑयल में अच्छी तरह भूनेंगे। अभी देखिए ऑयल की मसाले क्वांटिटी ज़्यादा है। मसाला जब अच्छी तरह भून जाएगा तो इसके दो हमारे को दो परेश दो तरह से पता कर सकते हैं हम कि हमारा मसाला भून चुका है। एक तो यह ऑयल छोड़ देगा और दूसरा ये हमारा क्वांटिटी में कम हो जाएगा। और देखिए मसाला आपको दिख रहा होगा कैसे दरदरा सा दिख रहा है। इससे ही मसाले से इस वाले से ऐसे मसाला बनाने से सब्जी का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ता है। यहाँ जो मैंने फ्राई करे हैं आलू मटर पनीर, उसके अंदर हम मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले मैंने एक पैकेट मसाला लिया है, मैगी मसाला। मैं पूरा एक पैकेट डाल दूँगी। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। बना के ज़रूर देखिएगा, इस रेसिपी को ज़रूर यूज़ कीजिएगा। वन फोर टेबल स्पून मैंने लाल मिर्ची पाउडर, हाफ टेबल स्पून नमक, एक चम्मच भर के मैं धनिया पाउडर, दो चम्मच डाल दूँगी। और इसमें वन फोर टेबल स्पून डालूँगी मैं हल्दी पाउडर। मसाले फ्रेंड्स बस यही घर के वाले मसाले जो हम रोज़ रूटीन में यूज़ करते हैं वही डालेंगे। और एक चम्मच मैंने डाला है हींग, वन फोर टेबल स्पून हींग और वन फोर टेबल स्पून मैंने गरम मसाला डाला है। सब चीज़ डाल के अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए अभी गरम गरम है तो गरम गरम में मसाले डालेंगे, क्योंकि अच्छी तरह इसमें थोड़ा सा ऑयल होगा और गरम गरम है तो अच्छी तरह मसाले इन पर कोट हो जाएगा। मसालों को उसको डाल के हमें अच्छी तरह चलाना है। ये देखिए अब आपको दिख रहा होगा सब्जी में मसाला लग चुका है हर कोने कोने पे। और इसको रेस्ट के लिए हम दो मिनट के लिए ढक के रख देंगे जब तक हमारा मसाला अच्छी तरह भून रहा है। ये देखिए ये हमारा मसाला भून चुका है, ये आपको दिख रहा होगा अलग अलग से हमारा ऑयल आ चुका है और इसकी क्वांटिटी भी बहुत कम आधी हो गई है, देख सकते हैं आप। थोड़ा सा अच्छी तरह इसको चलाएंगे। ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितना हमारा अच्छा सा कलर आया है मसाले का। इसका कलर भी चेंज हो गया है फ्रेंड, जैसे मसाला भुनेगा तो उसका कलर चेंज हो जाएगा। अभी जो हमने आलू में मसाले डाल के रखे हैं सब्जी के अंदर, पनीर आलू मटर में, तो वो हम इसके अंदर ऐड कर लेंगे। ये देखिए धीरे सारा ऐड कर लेंगे इसके अंदर। और जो ये मसाला लगा हुआ है, इसमें हल्का सा पानी डाल के इसको हम इसके अंदर डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे अभी हम बस। ये देखिए, मैंने कितना कम पानी यूज़ किया है। अब इसको अच्छे से चला लेंगे, क्योंकि मसाला हमारा बिल्कुल सूखा था। हमने इसमें मसाले भी पानी बिल्कुल नहीं डाला था, इसलिए हमने अच्छी तरह इसको चलाया है। अब इसे दो मिनट के लिए ढक के हम पकाएंगे, जिससे अच्छी तरह मसाला इसके साथ और भुन जाए। और ये देखिए, क्योंकि हमने कच्चे मसाले डाले थे जब, कितने अच्छी सब्जी का कलर आया है। ये देखिए, मसाला भी इतना अच्छी तरह भुन चुका है, सब एकदम बढ़िया है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने वन फोर्थ गिलास पानी लिया है। तो उसे जो मैंने सब्जी डाली थी उसके अंदर मसाले जो थे, थोड़ा सा पानी उसमें डाल के उसमें डाला है और अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे। ये देखिए, अब यहाँ इसका ग्रेवी लाने के लिए, अच्छी तरह पकाने के लिए हम इसको सीटी लगा रही हूँ। यहाँ दो सीटी लगा के मैं इसको बंद कर दूँगी। देखिए, दो सीटी लग चुकी है। यहाँ मैं गैस ऑफ कर दिया है। ठंडे होने पर इसको विसल खोल लिया है। और ये देखिए, मेरी मटर पनीर की सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है, कलर कितना अच्छा आया है और ग्रेवी कितनी बढ़िया तैयार हुई है। देखा, बहुत ही आसान सी और बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी है मेरी। मेरी मैं अधिकतर अधिकतर घर पे ऐसी रेसिपी बनाती हूँ। लीजिए, मटर पनीर हमारा एकदम रेडी है। गरम गरम रोटी के साथ सर्व कीजिए अपने गेस्ट को, अपनी फैमिली को, और उसका मज़ा लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और के बटन ऑन कीजिए ताकि आपको मेरी हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आप मेरी वीडियो को एंजॉय कर सकें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching. Milte hai next video में। बाय। बहुत सारा प्यार करिए।